हलो फ्रेंट्स वेलकम बाक तु माई चानल और आज का हमारा नया टॉपिक है ओट तु दे वेस्ट वेंड बाई पीबी शेली इन्होंने ये पोएम पब्लिश किया था 18-19 में भले ये 14 लाइन्स में है बट इसे हम सॉनेट का नाम नहीं दे सकते इसका जो मेन कंक्लूजन है वो ये है कि ये जो वेस्ट वेंड है ये डिस्ट्वाइर भी है और प्रिजर्वर भी है बिना देरी किये आए पोएम के शिरुवात करते हैं शेली कहता है कि जो west wind है, जो आ रही है west wind, वो काफी डरावनी है और सकत है, वो आकर पेड़ों में जो dead leaves हैं, उसको उड़ाकर ले जा रही है, उसी तरह जिस तरीके से मानो घोस्ट हो, yellow and black and pale and hectic red, pestilence-stricken multitudes, oh though, who chariotis to their dark wintry bed, पत्या जो है, वो भिन-भिन रंगों में हैं, जैसे yellow, black, pale, red, the winged seed, where they lie cold and low, each like corpse within its grave, until thine-aussure sister of the spring shall blow, west wind, सूखी पत्तियों को ले तो जा रहा है, लेकिन उसके साथ साथ seeds को भी लेकर जा रहा है, seeds को दूर जाकर दफन कर देता है, और ये seeds तब तक वहां दफन रहती है, जब तक उसकी बहन spring ना आ जाए, spring आकर उसको जगाती है, और फिर वे कलियों में उत्पन होते हैं, her clarioner, the dreaming earth and fill, with living hues and odors, plain and hill, wild spirit, which art moving everywhere, destroyer and preserver, here or here, तो दोस्तो, शेली कहता है कि ये west wind जो आया है, ये कुछ नो कुछ नया लेकर आया है, और जो पुराना है, उससे लेकर ये वापस जा रहा है, जैसे कि destroyer भी है ये और preserver भी है, destroyer क्या है, कि ये जो हमारे पास जो चीज़ें पुरानी हो गई थी, जैसे leaves and all जो भी, तो ये उससे लेकर जा रहा है, और preserver मतलब कि seat जो है, उसको दफन कर दे रहा है हवा के द्वारा, और फिर spring का weight होता है, जब spring आती है, तो फिर वो कलियों में उतपन होता है, अब समझ रहें, ये क्या है, ये destroyer भी है, और preserver भी है, दोस्तों, अगर मेरी explanation अच्छी लगी हो, तो मेरी channel को like and subscribe करना ना, भूले and thank you once again for watching.